नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? सबको नमस्कार। पंकज भाई नमस्कार, कैसे हो? विनय रोहिला नमस्कार। चलिए मस्त हूं सर। और बताइए कैसे हैं? <clears throat> कैसे हैं सभी बताइए एक बार, जल्दी बताइए। बड़ी सुंदर सी बात है। चलिए राम राम सर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये बताइए आवाज मिसमैच तो नहीं हो रही है? एकदम झकास। आवाज मिसमैच तो नहीं हो रही है? आगे पीछे तो नहीं है? झांसी से नमस्कार, हरिओम सेन। क्या आवाज मिसमैच तो नहीं हो रही है ना? वालेकुम अस्सलाम जी, गुलिस्ता जी नमस्कार। जल्दी बताइए, एक बार लिख दीजिए, आवाज तो मिसमैच नहीं है ना? ओके रिपोर्ट है सर जी, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत सुंदर, अच्छा बहुत बढ़िया, ऑल क्लियर सर। चलिए आज 29 अगस्त है। मैं आपको बता दूं जो हमारा एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन पर जीएस गोल्ड का हमारा एक बैच है। हमारा एप्लीकेशन अगर ज्वाइन करते हैं तो मैं आपको थोड़ी सी सूचना बता दूं, अगर आप हमारे एप्लीकेशन पे जाते हो, गैलेक्सी एक्सिस के एप्लीकेशन पे, तो आपको देखो क्या-क्या मिलेगा। Galaxy Axis Coaching Point के अगर आप एप्लीकेशन पे जाते हो और अगर आप स्टडी मटेरियल में जाते हो, स्टडी मटेरियल में, तो मेरे लाल वहां पर हमारी वीड-, ए, कुछ नोट्स मिलेंगे पर डे। ये नोट्स पर डे के लिए होते हैं भाई साहब, per day, per day notes आते हैं किसके किसके। एक तो डेली करंट अफेयर्स आता है, daily current affairs. Current affairs के दो माध्यम होते हैं भाई साहब, एक तो ऑब्जेक्टिव करंट अफेयर्स आता है और एक हमारा वन लाइनर आता है, per day one liner, one liner day wise आता है। उसके अलावा मैथ के भी आते हैं, रीजनिंग के भी आते हैं, जीएस के भी आते हैं, हरियाणा जी के भी आते हैं, यूपी जी के भी आता है, इंग्लिश भी आता है। लेकिन आप यहां से ये वाला सेक्शन कवर कर सकते हैं रोज के रोज हमारे एप्लीकेशन पे जाके।
दूसरा, जो हमारी क्लासेज होती है रात के 9 बजे, उसमें मैं बहुत सारे क्वेश्चन उसके कराता हूं जो डेली करंट अफेयर्स के हैं। तो ये आपको बिल्कुल मिलने वाला है मेरे भाई साहब, अभी डाउनलोड कर लो और वहां जाकर देखो, आपको मिल जाएगा। डेली वाइज पिछले 3-4 महीने के भी मिल जाएंगे। आप प्रिंट करो, घर पर टिक लगाओ, मौज करो। चलिए, उसके अलावा अगर जीएस गोल्ड है हमारा, जीएस गोल्ड का बैच लेते हो, पूरी हिस्ट्री, पूरी हिस्ट्री पिक्चराइज है भाई साहब, पिक्चराइज, पिक्चर के माध्यम से, पूरी ज्योग्राफी पिक्चराइज, पूरा pol science conceptual and picturise, पूरा साइंस कॉन्सेप्चुअल एंड पिक्चराइज। आप ज्वाइन करें, जरूर पढ़ें। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। आज का जो समय है ये है मेजर ध्यानचंद्र। अगर मेजर ध्यानचंद्र देखोगे तो 29 अगस्त 1905 को इनका जन्म हुआ था और मेजर ध्यानचंद्र का 3 दिसंबर 1979 को इनका निधन हो गया था, मेजर ध्यानचंद्र। और इन्हीं के जन्म दिवस को 2012 से, 2012 से नेशनल स्पोर्ट डे के रूप में मनाया जाता है 2012 से, और आज 2022 है, 10 साल हो गया भाई साहब मनाते हुए, 10 साल हो गया मनाते हुए भाई साहब। तो ये है मेजर ध्यानचंद्र। इन्हीं को ध्यान में रखते हुए आज का क्वेश्चन, और 2 सेकंड का क्वेश्चन है भाई साहब आज का, इन्हीं को ध्यान में रखते हुए आज का क्वेश्चन है भाई साहब। नहीं भूले भाई जी, मानसी नहीं भूले, किसी को भी नहीं भूल सकते हम। जल्दी बताइए, आज का क्वेश्चन है कि जब भारतीय हॉकी टीम ने 1928 का ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था तो भारत के लिए ऐसा पहली बार हुआ था, भारत के लिए ऐसा पहली बार हुआ था जब आजादी से पहले हमारे इन खिलाड़ियों ने गोल्ड मेडल लाया हो। ऐसा कीर्तिमान पहली बार हुआ था, ऐसा कीर्तिमान पहली बार हुआ था भाई साहब। और फिर 1932 में भी हुआ, 1936 में भी हुआ, जब हॉकी टीम ने हमारे साथ गोल्ड मेडल लेकर आया। तो जब 1928 का ओलंपिक स्वर्ण पदक जीता भारत ने, हॉकी टीम ने पहली बार, तो उस समय भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे और भारतीय हॉकी टीम ने किस देश को पराजित किया था? यह क्वेश्चन है भाई साहब। सभी लोग ये पढ़ाते हैं कि 1928 में हमारी टीम ने गोल्ड मेडल जीता, लेकिन सवाल ये पूछा कि गोल्ड मेडल तो जीता, लेकिन कप्तान कौन थे? टाई टाई फिस, भैया अगर पढ़ रहे हो ना तो ढंग से पढ़ो। कप्तान कौन था? ये तो कॉमन चीज है भाई साहब। और किस देश को हमने हराकर जीता भाई साहब? जर्मनी। बिल्कुल आंसर गलत है भाई साहब। Major Dhyanchand Belgium, Major Dhyanchand Denmark, जस जयपाल सिंह मुंडा स्विट्जरलैंड और जयपाल सिंह मुंडा हॉलैंड। यह हमारा क्वेश्चन है भाई साहब। थोड़ी सी कुछ बातें हैं, आइए देखते हैं। थोड़ी सी कुछ बातें हैं, आइए देखते हैं। पहली बार अगर मैं बात करूं मॉडर्न ओलंपिक की, मॉडर्न ओलंपिक की, तो ध्यान से सुनना, 1896 में एथेंस में शुरू हुआ था भाई साहब, एथेंस में, ग्रीस एथेंस में शुरू हुआ था। और याद रखना <coughs> 2020 में टोक्यो में होना था भाई, टोक्यो, टोक्यो जापान में होना था, लेकिन कोरोना के चक्कर में ये 2021 में हुआ भाई साहब, 2021 में। तो टोक्यो वाला 2021 में हुआ। उसके बाद 2022, 2022 बीजिंग में होने वाला भाई, बीजिंग, बीजिंग चाइना में होने वाला है, अपने सही समय पर होगा 2022 में। उसके बाद भाई साहब पेरिस, पेरिस 2024 में होगा, फ्रांस पेरिस 2024 में होगा। उसके बाद भाई साहब इटली, इटली में 2026 में होगा भाई साहब। और तब रहा यूएसए 2028 में होगा भाई साहब, 2028 में। ये तो लेटेस्ट है भाई साहब। और मॉडर्न ओलंपिक की शुरुआत 1896 में। आइए भाई साहब पॉइंट नंबर 2, इस आदमी का नाम है नॉर्मन प्रिचलैंड। इस आदमी का नाम है नॉर्मन, नॉर्मन। और ये भाई साहब का जन्म कलकत्ता में हुआ है, कलकत्ता में हुआ है इस भाई साहब का जन्म। और इस भाई साहब, यह जो भाई साहब हैं, इस भाई साहब ने दौड़ में, दौड़ में कलकत्ता में जन्मे हैं। और भाई साहब एशिया से पहला ओलंपिक जीता था इन्होंने दो, और यह घटना 1900 की है, 1900 की है। लेकिन यह भाई सिविल, सिल्वर मेडल जीते थे, पहले भारतीय जो सिल्वर मेडल जीते थे, कलकत्ता में जन्मे थे, लेकिन भारतीय थे नहीं, ये भारतीय थे नहीं, लेकिन कलकत्ता में जन्मे थे भाई साहब। ये है भाई साहब, इनका नाम है नॉर्मन। अब चलते जाओ, अब चलते जाओ भाई साहब। और ये जो अपनी टीम है, ये जो टीम है अपनी, ये वही हॉकी टीम है जिसने 1928 में नीदरलैंड में, 1928 नीदरलैंड, 1928 नीदरलैंड, नीदरलैंड एम्स्टर्डम, नीदरलैंड एम्स्टर्डम 1928 में क्या मजेदार कलाकारी किया। लेकिन आपको सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे।
क्या हुआ भाई साहब, ये कहानी आपको दिखने में अच्छी लगती है, लेकिन इस कहानी के पीछे थोड़ी सी और मैं क्या बताऊं आपको, रोने वाली कहानी है। 1920 के बाद, 1920 के बाद फैसला हुआ कि ओलंपिक में हॉकी टीम भाग ले सकती है, ओलंपिक में हॉकी टीम भाग ले सकती है। और 1924 का जो ओलंपिक था उसमें हॉकी टीम नहीं रखी गई, उसमें हॉकी टीम को रखी नहीं गई। लेकिन जो ओलंपिक था, ओलंपिक में यह कह दिया गया 1920 में कि भाई इसको हटाया जाएगा, हॉकी को ओलंपिक से हटा दिया जाएगा। 20 में घोषणा कर दी गई और 1924 में हॉकी नहीं हुआ। लेकिन भाई साहब अचानक एक फैसला आया, 20 में फैसला आया कि ओलंपिक हॉकी नहीं रहेगी और 1924 वाले में हॉकी नहीं थी, हॉकी नहीं थी ओलंपिक में। लेकिन फैसला आया कि 1928 में हॉकी शामिल होगी और हॉकी मैच खेलेगी और यह नीदरलैंड में मैच होगा, नीदरलैंड में, नीदरलैंड में यह ओलंपिक होगा और उसमें हॉकी टीम भाग ले सकती है। लेकिन हमारे पास, हमारे पास इतनी काबिलियत नहीं थी पैसे को लेकर। खेल में तो काबिलियत थी, पैसे को लेकर इतनी काबिलियत नहीं थी भाई साहब। और हमने, हमारे पास कपड़े नहीं थे, हमारे पास जूते नहीं थे। कलकत्ता के शहर ने हमारे लिए जूते और कपड़ों का इंतजाम किया और हम एम्स्टर्डम जाने के लिए तैयार हो गए। कैसर हिंद जहाज, याद रखना भाई साहब, कैसर हिंद जहाज, कैसर हिंद जहाज नामक मुंबई से हम रवाना होते हैं। कब? मुंबई से, क्योंकि हमको 1928 का मैच खेलना है। और हम कैसर ए हिंद जहाज से रवाना हुए। मात्र तीन आदमी हमको छोड़ने आए थे भाई साहब, मात्र तीन आदमी छोड़ने आए थे, जिसमें उस समय हॉकी फेडरेशन के चेयरमैन थे न्यू हैम, न्यू हैम थे, न्यू हैम, न्यू हैम साहब थे। उस समय बर्न साहब थे, बर्न साहब भी चेयरमैन थे, न्यू हैम साहब डिप्टी चेयरमैन थे, और एक आदमी थे एस भट्टाचार्य, एस भट्टाचार्य। इन्हीं के कहने पर बंगाल ने, बंगाल एसोसिएशन ने हमें कपड़े मुहैया कराया। S Bhattacharya, Newham deputy chairman of hockey federation और बर्न साहब चेयरमैन, यही तीन आदमी आए और भाई साहब हम खेलने के लिए तैयार हो गए और हम कैसर ए हिंद जहाज से बैठे और चल दिए। कैसर ए हिंद जहाज से बैठे और चल दिए। सिर्फ तीन आदमी छोड़ने आए थे भाई साहब। हम पर विश्वास नहीं था लोगों का, लेकिन जब हम पहुंचते हैं एम्स्टर्डम, जब हमने एस एम एम्स्टर्डम पहुंचे तो भाई साहब याद रखना हमारा पहला मुकाबला ऑस्ट्रिया से था। हमारा पहला मुकाबला ऑस्ट्रिया से था। और याद रखना मेरे लाल, हमने उस मैच को छह गोलों से, छह गोलों से जीत हासिल की। छह गोलों से ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया पर हमने जीत हासिल की। और भाई साहब याद रखना, जसपाल साहब हमारे कप्तान थे उस टाइम। जसपाल साहब हमारे कप्तान थे उस टाइम 1928 में। और सिर्फ एक चमकता सितारा याद रखना, चमकता सितारा जो हमारा था वो मेजर ध्यानचंद्र थे और जसपाल साहब कप्तान थे और हमने जबरदस्त जीत हासिल की। और हमारा दूसरा मैच बेल्जियम से था और बेल्जियम को तो हमने 9-0 से रगड़ दिया भाई साहब। उसके बाद हमारा मैच डेनमार्क से था और हमने डेनमार्क को 5-0 से रौंद दिया भाई साहब, डेनमार्क को 5-0 से रौंद दिया। उसके बाद हमारा मैच स्विट्जरलैंड से था, स्विट्जरलैंड से 6-0 से जीत हासिल की, 6-0 से। और आखिरी मैच याद रखना मेरे लाल, आखिरी जो हमारा मैच था वो हॉलैंड से था और हॉलैंड को भी हमने खूब बढ़िया से हराया। और जैसे ही हमने हॉलैंड को हराया, किरदार जो मेजर ध्यानचंद्र थे, क्या बात है, जो हमारे मेजर ध्यानचंद्र थे उन्होंने तो इतिहास ही रच दिया भाई साहब, उन्होंने तो इतिहास ही रच दिया। मेजर ध्यानचंद्र की टीम ने पहली बार पूरा का पूरा टीम गोल्ड मेडल जीतता है, पूरा का पूरा टीम गोल्ड मेडल जीतता है, पूरा का पूरा गोल्ड मेडल जीतता भाई साहब। तो याद रखना मेरे लाल, ये सीरीज पूछता है और सीरीज में हमारा पहला आंसर जाता है कि मेजर ध्यानचंद्र कैप्टन नहीं थे, मेजर ध्यानचंद्र तो 1936 वाले में कैप्टन थे, 1936 वाले में कैप्टन थे, लेकिन उस समय कैप्टन थे जसपाल सिंह और हमारा हॉलैंड का मैच था। ये है भाई साहब क्लियर? अरे भाई साहब क्लियर क्लियर? और याद रखना ये तो पूरी टीम जीती, ये तो पूरी टीम जीती भाई साहब, लेकिन याद रखना इस आदमी को, याद रखना इस आदमी को, इस आदमी को, ये वो आदमी है जिसका नाम है केडी जादव, केडी जादव। और केडी जादव ने याद रखना 1952 में ये पूरी टीम नहीं, ये अकेला भारत को मेडल जितवाया, अकेला भारत को मेडल जितवाया इसने।
और इसने ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया उन्नीस सौ बावन में। यह इंडिपेंडेंट अकेला आदमी जो पहली बार भारत के लिए मैच जीता, ओलंपिक में मेडल लेकर आया। और ये कुश्ती के लिए भाई साहब थे, रेसलर थे, रेसलर थे, रेसलर थे। बड़ी फेमस कहानी है इनकी भी। इन्होंने ए, बड़ी फेमस युद्ध, देखो ये वाला है, ये वाला है, कुश्ती के थे ये। और इन्होंने जो शुरुआत की उसने कनाडा के खिलाड़ी को हराया, फिर इसने मैक्सिको के खिलाड़ी को हराया, केडी जादव मैक्सिको, और फिर इसने जर्मनी के खिलाड़ी को हराया। अब लग रहा था कि केडी गोल्ड मेडल ले आएंगे, लेकिन भाई साहब उसी दौर में राशिद से मैच हार गए, राशिद से मैच हार गए। और राशिद से जब मैच हारे तो भाई साहब उसके बाद तो ये हो गया कि अब मामला गड़बड़ हो गया, हार गए जीरो तीन से। तब अगला मुकाबला इनका यह था कि ब्रॉन्ज तो आएगा ही, तो इसने जापान के खिलाड़ी को हराया। और जैसे जापान के खिलाड़ी से मैच हुआ, भाई साहब उम्मीद था कि हराएंगे हराएंगे, लेकिन बीमारी और थकान ने, बैक टू बैक मैच था इनका, बैक टू बैक, थकान ने इनको इस कदर मजबूर कर दिया कि यह जापान के खिलाड़ी से भी हार गए। और जैसे ही हारे फाइनल हो गया, ब्रॉन्ज तो मिलेगा ही, अगर जीत जाते तो हो सकता था कि इनको गोल्ड भी मिल जाए, लेकिन यहां हार ने इनको ब्रॉन्ज पर लाकर धकेल दिया। ये केडी जादव हैं। और याद रखना मेरे लाल, उन्नीस सौ चौरासी में एक सड़क दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई, एक सड़क दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई। अब कोई अगर पूछेगा ना भाई साहब कि पहला मेडल, भाई साहब सारा डिटेल बता दिया है, अब अगर रुके ना सब बर्बाद हो जाएगा। चलिए दो सेकंड का क्वेश्चन, दो सेकंड का क्वेश्चन, ये बताइए कौन सा जहाज था जिसमें ये लोग सवार होकर नीदरलैंड खेलने गए थे मैच, नीदरलैंड खेलने गए थे मैच, जल्दी बताइए, दो सेकंड का क्वेश्चन, कौन था जहाज वो जिस पर ये लोग सवार हुए थे? केसर हिंद, क्या आंसर? कीम, कीम का कीम कुकी, जवाब क्लियर। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा दो सेकंड का, भाई साहब क्या 1928 में मेजर ध्यानचंद्र कैप्टन थे? अगर थे तो सही बात, अगर नहीं थे तो फिर कब कैप्टन बने थे ये, कब कैप्टन बने थे हॉकी टीम के? क्या उसमें हमने गोल्ड मेडल जीता था जब मेजर ध्यानचंद्र कैप्टन थे? क्या हमने जीता था?
बिल्कुल कह रहा जी नहीं थे। 1928 में मेजर ध्यानचंद्र कैप्टन नहीं थे। क्या ध्यानचंद्र 36 में थे? हाँ, और बिल्कुल हमने गोल्ड मेडल जीता था। दांदे मलिक का आंसर है भाई साहब, दांदे मलिक साहब ने आंसर दिया, हाँ 36 में थे और हमने गोल्ड मेडल जीता। क्या बात है। इंडिविजुअल, इंडिविजुअल पहला मेडल लाने वाले कौन? इंडिविजुअल, इंडिविजुअल पहला मेडल लाने वाले कौन? टीम नहीं, इंडिविजुअल। पहला भारतीय इंडिविजुअल। वाह क्या बात है, अभी तक आंसर नहीं आया। केडी जाधव, किम कुकी, केडी जाधव, किम कुकी का आंसर है। दूसरा क्वेश्चन भाई साहब, दूसरा क्वेश्चन बताइए। अभी नहीं तो कभी नहीं। पीछिकारा कह रहे हैं मुखर्जी नगर से हम बात कर रहे हैं। भाई साहब ये जो डाटा है ना भाई साहब, ये सिर्फ आप लोगों के लिए है। लाइक और शेयर तो बनता है। चलिए बहुत सुंदर, ये बताइए कौन सा स्टेटमेंट गलत है? आप लोगों को क्या सही विजिबल हो रहा है? बहुत सुंदर, चलिए शुरुआत करते हैं। अब पहला क्वेश्चन, महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ था ना? ना। कितने लोग कह रहे हैं ना? भाई साहब जो लोग कह रहे हैं ना, वो याद रखना सिद्धार्थ ही था। आप लोग कहोगे जी गौतम बुद्ध का था नाम। भाई साहब गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ, लेकिन महावीर स्वामी के तो पापा का नाम सिद्धार्थ था और माता का नाम त्रिशला था और उनका जन्म स्थली कुंडे ग्राम वैशाली। ठीक तो है, ठीक तो है भाई साहब। 540 बीसी कुंडे ग्राम वैशाली जन्म, 468 बीसी पावापुरी मृत्यु। पत्नी का नाम यशोदा, पत्नी यशोदा और बेटी प्रियदर्शनी, प्रियदर्शनी। दामाद जमाली, जमाली दामाद, पहला शिष्य भी, दामाद प्लस पहला शिष्य भी। ये पुरुष है भाई साहब। अगर कोई महिला शिष्या बनी है तो महावीर स्वामी की चंदना बनी है, चंदना।
और याद रखना, महावीर स्वामी को, महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हुई जिम्भरिक गांव, जिम्भरिक गांव वैशाली में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी भाई साहब। और भाई साहब जो पहला उपदेश दिया था वह विपुल चल माउंटेन राजगृह में, विपुल चल माउंटेन राजगृह में उपदेश दिया था। और वहां के राजा थे मेघ कुमार, उनको पहला उपदेश दिया था भाई साहब, उनको पहला उपदेश दिया था। तो ये ठीक, महावीर स्वामी ने महिला के रूप में पहला उपदेश चंदना को दिया, ठीक ठीक। गौतम बुद्ध के पिता का नाम सिद्धा ना, गौतम बुद्ध के पिता का नाम सुद्योधन, सुद्योधन। आओ इधर देखो, सुद्योधन पिता का नाम, माता का नाम महामाया, लेकिन जन्म देने के पश्चात मृत्यु हो गई। फिर इनको पाला पोसा गौतमी प्रजापति, ये इनकी धाय मां या इनकी मासी, मासी। इनकी पत्नी यशोधरा, यशोधरा और इनका पुत्र राहुल। ज्ञान की जन्म स्थान लुम्बिनी, लुम्बिनी पांच सौ तिरसठ बीसी, गांव कपिलवस्तु। मृत्यु चार सौ तिरासी बीसी, बीसी, कुशीनगर उत्तर प्रदेश। ज्ञान की प्राप्ति बोध गया। उपदेश, सबसे पहला उपदेश अपनी मां प्रजापति को दिया, लेकिन अगर प्रजापति ना मिले तो महिला में सुजाता को दिया। पहला उपदेश सारनाथ में दिया और इसी उपदेश के बाद इन्होंने धामेख मठ बनवाया। धामेख ये भी सारनाथ में है, सारनाथ में है भाई साहब, धामेख सारनाथ में है। तो महावीर ये हो गया सिद्धार्थ, माता का नाम महामाया और इनकी जन्मस्थली कुशीनगर। भाई साहब मृत्यु स्थली कुशीनगर। गौतम बुद्ध ने उपदेश देने के पश्चात धामेख मठ का निर्माण करवाया। बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। अरे क्लियर, अरे क्लियर भाई साहब। ये कुछ लोग हैं जो पढ़ नहीं रहे, इनको भगाओ भाई ग्रुप से। ये एस सिंह भगाओ इनको, एस सिंह को भगाओ जल्दी।
एस सिंह को जल्दी ब्लॉक करें, इनका यहां काम नहीं है भाई साहब, गलत जगह पहुंच गए हैं ये। गुलिस्ता जी सर जी एक लाइन की बहुत सारे क्वेश्चन बिना देते बना देते हो, ये तो आप लोग की क्वालिटी है जी, बहुत सुंदर। ये एस सिंह भाई साहब को हटाओ, इनका काम नहीं है यहां। हाँ अंकित एक बार थोड़ा देखो, अरे पढ़ा पढ़ा के हो गया जी। चलिए, हाँ एस सिंह कह रहे हैं थैंक यू सर जी, अच्छी बात है भाई साहब। आपको थोड़ा सा देखो, ये अगर आपने थैंक यू कहा है तो ये आपके मतलब गट्स की तो बात है नहीं, अच्छी बात तो है नहीं कि आप जो कर रहे हो उसको हम बर्दाश्त कर लेंगे, आपको यहां से जाना पड़ेगा, ठीक है, यहां आपका काम है नहीं। बिल्कुल सही बात है। आइए देखते हैं, यहां और भी बहुत सारे बच्चे हैं जिनसे हमारा अटैचमेंट है। ये है जी लुम्बिनी, ये लुम्बिनी है भाई साहब, लुम्बिनी, ये लुम्बिनी है। आइए, ये कुशीनगर है जहां डेथ हुआ है उनका, कुशीनगर है। और भाई साहब ये देखो, अभी मोदी साहब भी गए थे यहां। और ये भाई साहब धामेक मठ है, धामेक मठ, और उपदेश देने के बाद यही बनवाया था, उपदेश देने के बाद। क्लियर भाई साहब? अरे खींच दो मीटर एक बार, अरे खींच दो मीटर एक बार। क्लियर है भाई साहब? चलिए दो सेकंड का क्वेश्चन, दो सेकंड का, ध्यान से सुनना, दो सेकंड का क्वेश्चन है कि प्रजापति गौतमी किसकी धाय मां थी? क्वेश्चन शुरू हुआ अब। प्रजापति गौतमी किसकी धाय मां थी? अच्छा शुभम को भगाओ, शुभम कौन आ गया भाई अब? अरे जल्दी बताओ भाई साहब। चलिए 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 चलिए, बुद्ध आ गया आंसर आ गया भाई साहब। चलिए, ये है विपुल चल माउंटेन, विपुल चल माउंटेन। और विपुल चल माउंटेन जो है राजगृह में है, यहीं पर उपदेश दिया था कि किसने? महावीर स्वामी ने, यहीं पर उपदेश दिया था महावीर स्वामी ने। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन, लेटेस्ट रेलवे के पेपर में ग्रुप डी, ग्रुप डी का पेपर है भाई साहब, ये ग्रुप डी का क्वेश्चन है भाई साहब, ग्रुप डी एक भी आपको नहीं आएगा, ये गारंटी है। सही मिलान करो। ग्रुप डी का क्वेश्चन है भाई साहब, छब्बीस तारीख का।
अगर बोरोबुदुर कहे तो बौद्ध धर्म का जुड़ा हुआ सबसे बड़ा स्तूप, बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा स्तूप है भाई साहब, सबसे बड़ा स्तूप है, इंडोनेशिया में है ये बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा स्तूप विश्व में। बगान म्यांमार में है, बिल्कुल ठीक है बगान। उसके बाद है फॉरबिडन सिटी चाइना, इसी को चमकता हुआ सितारा कहते हैं, चमकता सितारा सिटी, चमकता सितारा शहर, इसी को बोलता है चाइना कि ये मेरा चमकता सितारा शहर है। उसके बाद है कारकोवाडो, कारकोवाडो जो है रियो दी जेनेरियो में है, कारकोवाडो रियो दी जेनेरियो, बिल्कुल ठीक आंसर है भाई साहब, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। आइए, ये बोरोबुदुर है भाई साहब और बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, बोरोबुदुर, बोरोबुदुर बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, बोरोबुदुर। उसके बाद आता है बागान, ये भाई साहब बागान म्यांमार, और ये भाई साहब फॉरबिडन सिटी, चमकता हुआ सितारा फॉरबिडन सिटी, और ये भाई साहब Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro Corcovado, Corcovado centre, Rio de Janeiro Corcovado, ये है Corcovado Janeiro, Rio de Janeiro का फाउंडर, रियो दी जेनेरियो का फाउंडर कोरकोवाडो। हमारी भी सुनिए प्लीज, बताइए, सब राइट हैं भाई साहब, मिलान करना था, सब राइट हैं, सब राइट हैं, सब राइट हैं। ये ऐसे मिलेगा, ये ऐसे मिलेगा, ये ऐसे मिलेगा, ये ऐसे मिलेगा। चमकता हुआ सितारा चाइना किसको मानता है? चमकता हुआ सितारा किसको मानता है? फॉरबिडन सिटी, बहुत सुंदर। चलिए आपके सामने दो सेकंड का क्वेश्चन, दो सेकंड का क्वेश्चन, ध्यान से सुनना। केडी जादव किस देश से हारे तब उनको ब्रॉन्ज नसीब हुआ, ब्रॉन्ज मिला, नहीं तो भाई साहब गोल्ड और सिल्वर के लिए लड़ रहे थे हम। किस देश से हारे तब हमारे जिम में सिल्वर आए है, है किम कुकी सब याद रखती है, किम, किम कुकी को सब याद है भाई साहब, मतलब जापान, क्या बात है यार, तुम लोग तो मतलब दिल छू लिए। हाय हाय हाय, स्टार लगा लो। Railway group D, railway group D 24 तारीख या 26 तारीख का क्वेश्चन है ये भी, रेलवे ग्रुप डी।
अरे जल्दी बताइए, बताइए, बताइए। हाजीगंज किला बांग्लादेश, हाँ हमने कब कहा है, बांग्लादेश का शाही किला कहते हैं, बांग्लादेश का शाही किला कहा जाता है, शाही किला। और भारत में इसकी तुलना जो है, भारत में इसकी तुलना कहता है कि यह किला उम्मेद पैलेस से भी बड़ा है। भाई साहब ठीक है, हाजीगंज किला बांग्लादेश में, ठीक है, शाही किला है। बैमागुआन का किला चाइना में है, ठीक है। रानीकोट का किला सिंध पाकिस्तान में है, यह भी ठीक है। भाई साहब एक चीज याद रखना, ये रानीकोट का किला जो है ना, ये विश्व का सबसे बड़ा किला है, विश्व का सबसे बड़ा किला, विश्व का सबसे बड़ा किला है। याद रखना, याद रखना, विश्व का, इंडिया का नहीं कर रहा हूं मैं, इंडिया का नहीं कह रहा हूं, इंडिया का अलग कॉन्सेप्ट चलेगा और विश्व का अलग चलेगा, याद रखना, याद रखना। और एक है मदन महल किला, तो मदन महल किला जबलपुर मध्य प्रदेश में है। यह विश्व का सबसे छोटा किला है, छोटा किला। मैं अभी विश्व की बात कर रहा हूं भाई साहब, यह हाल ही में इसकी पुष्टि की गई है, लेकिन अभी भी भारत के इतिहासकार कह रहे हैं ऐसा नहीं होगा, लेकिन अभी माना गया है, अभी माना गया है कि यही है सबसे छोटा। और रानीकोट के किले को सिंध पाकिस्तान वाले जो हैं यह तुलना करते हैं the wall of China, the wall of China से, इससे तुलना करते हैं भाई साहब, उसी की तरह दिखता है द वॉल ऑफ चाइना से। ये बांग्लादेश वाला है, हाजीबाग का किला, देखो हाजीगंज किला, ये बांग्लादेश वाला है भाई साहब। ये रियल है, ये द वॉल ऑफ चाइना है, द वॉल ऑफ चाइना है। इसी की तुलना करता है रानी वाला, रानी, रानी खेत का किला पाकिस्तान वाला, इसी की तुलना करता है, इसी की तुलना करता है। उसके बाद भाई साहब याद रखना, याद रखना मेरे लाल, कि जो किला है बैमागुआन का किला, बैमागुआन का किला, याद रखना, बैमागुआन का किला, ये बैमागुआन का किला है, बैमागुआन का किला। और ये मदन महल है भाई साहब जबलपुर, बहुत छोटा है मदन महल, मदन महल ये सबसे छोटा है भाई साहब विश्व में, तो इंडिया में होगा ही। ये है भाई साहब मदन महल।
क्लियर? तो ये सबसे छोटा है भाई साहब, और बिल्कुल ठीक मैच हुआ है, कोई गलत नहीं है, सबका मैच सेम है, सबका मैच सेम है। क्लियर? अरे बता दो क्लियर? होए, ये कौन है यार शुभम? ये शुभम कौन है भाई साहब? इसका ध्यान पढ़ने पे नहीं है क्या? ये शुभम तो मुझे दिख ही नहीं रहा यार। भाई साहब कहने वाले कहते रहेंगे यार। अब ध्यान मैं उन पे दूं या पढ़ाने पे दूं? चलो होगा वो करते रहेंगे, ऐसे चलते रहते हैं यार, कहने दो इन्हें, काम है यार, लोगों का काम है, छोड़ो ना, इतने ध्यान नहीं देते लोगों पे। आप अपना पढ़ते रहो, जो पढ़ेगा उसको हम पढ़ा देंगे, ये गारंटी है। चलिए इसका आंसर कीजिए, अरे इसका आंसर कीजिए, इसका आंसर कीजिए दो मिनट में, अरे जल्दी आंसर कीजिए। बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये। कौन सा गलत है? आपने सुना भी नहीं होगा ऐसे क्वेश्चन, सुना भी नहीं होगा। बड़ी सुंदर। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के, अरे ये रहा सूरज और ये रहा चंद्रमा, देखो इधर पहले आओ, इधर आओ, इधर आओ, कहीं मत आओ। पहले एक चीज देखो, ये अपना सूरज सन, देखो पहले हम बात करेंगे सन की, सन, फिर थोड़ा सा नजदीक आओ तो मून, और मून से आ गए हम अर्थ पर। पहले सूरज पे थे, थोड़ा गर्मी हुआ, मून पर भागे और फिर अर्थ पर आ गए। तब भाई साहब याद रखना सोलर इक्लिप्स होता है, मतलब सूर्य ग्रहण होता है। तब भाई साहब क्या होता है? सूर्य ग्रहण। इधर आओ ना, इधर आओ ना, सूर्य ग्रहण ध्यान से सुनना। कब? सूरज से जब हम मून पर आए और मून से जब पृथ्वी पर आए, यानी सूरज के बीच और पृथ्वी के बीच, अर्थ के बीच जब मून आ जाए तो भैया सूरज पर ग्रहण होगा, सूरज पर ग्रहण होगा, तो सूर्य ग्रहण होता है। अब सुनना गौर से, सूर्य ग्रहण होता है, सूर्य ग्रहण, सन, फिर अर्थ और बीच में आ गया मून, तो सूर्य ग्रहण। अब आ जाओ, सन और इधर आ जाओ मून, मून, और बीच में फंस गए हम, तो चंद्रमा के वजह से चंद्र ग्रहण होगा। तो चंद्र ग्रहण में इसको बोलते हैं लूनार इक्लिप्स, चंद्र ग्रहण। तो सन और मून के बीच में अर्थ, तो कहना मून यानी चंद्र ग्रहण। जब अर्थ बाद में और मून पहले, तो कहना सोलर यानी, अ, सूर्य ग्रहण। तो ये ठीक है, ये ठीक है। आओ देखते हैं, ये दोनों समझ गए ना? अरे भाई साहब दोनों समझ गए ना? समझ गए ना? समझ गए दोनों? चलिए आइए। जब पृथ्वी और सूरज, जब पृथ्वी सूरज और चांद के बीच में आ जाए, देखो सन और मून, इसमें आ जाए अर्थ, तो भैया चांद पर दाग होगा, मून यानी मून, बिल्कुल ठीक है, चंद्र ग्रहण होगा, बिल्कुल ठीक है। चंद्रमा जब सूरज, सन और अर्थ बीच में आ गया मून, तो पक्का भैया सूर्य ग्रहण होगा, ठीक है, ठीक है। जब चंद्रमा और पृथ्वी एक ही दिशा में हो तो इस प्रक्रिया को सीजगी कहते हैं। ना ना ना, बिल्कुल भी ना, बिल्कुल भी ना। याद से सुनना मेरे लाल, सिजगी कब होगा? ध्यान से सुनो, नया शब्द है सिजगी। सिजगी तब होता है जब सूरज, चंद्रमा और अर्थ तीनों एक लाइन में दिखें, सिजगी बोलते हैं। तीनों के बीच खींची गई लाइन सिजगी कहलाती है, सिजगी कहलाती है। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक ही दिशा में होते हैं तो इस प्रक्रिया को सिजगी कहते हैं। Right answer, right answer, clear. नया क्वेश्चन है भाई, नया क्वेश्चन है भाई साहब, बता दो अब। अरे है, है क्या बात है हेमंत देश, मतलब चलिए आप लोगों का क्वेश्चन क्लियर हो गया। रिंग ऑफ फायर, अरे है मतलब अल्टीमेट सवाल, रिंग ऑफ फायर, हाँ बिल्कुल ठीक है। अच्छा गलत, गलत बीच वाला होगा। एक कह रहा सर जी गलत कौन है? अरे भाई साहब गलत यही तो है, जब चंद्रमा और पृथ्वी एक दिशा में ना, जब ये तीनों हो तो गलत सी है ना।
चलिए, ring of fire, ring of fire, star लगाओ। चलिए देखिए, प्रशांत महासागर में जब ज्यादा धूल उठेगा, भूकंप उठेगा, वॉल्केनोज आएंगे, ये सब प्रशांत महासागर में होता है। भूकंप उठेगा, भूकंप आएगा, ज्वालामुखी फटेगा और धूल ही धूल उठेगा प्रशांत महासागर में। तो इस प्रक्रिया को भैया रिंग ऑफ फायर कहते हैं। तो आंसर ये भी ठीक, ये भी ठीक, ये भी ठीक, आंसर ए, बी और सी तीनों ठीक। हमको सही तो ढूंढना था, तीनों ठीक। क्लियर? अय है है क्या बात है, रिंग ऑफ फायर, क्या बात है भाई साहब। ऑस्ट्रेलिया में आग, इसका कोई कारण नहीं, कोई कारण नहीं, गलत है ये। इसको रिंग ऑफ फायर नहीं कहते। रिंग ऑफ फायर ये है, ये आपको चित्र भी दिखाया, यूएस साइड में खूब है। ये बताइए। चलिए भाई साहब, दो सेकंड का क्वेश्चन देखिए एक बार, दो सेकंड का क्वेश्चन देखिए एक बार। कौन सा ऐसा किला है जिसको भारत में सबसे छोटा माना जाता है और कहां है? कहां है किला सबसे छोटा माना जाता है? चलिए आंसर का इंतजार कर रहा हूं। जबलपुर में है, ओम प्रकाश ने कहा। टोटल आंसर नहीं दिया अभी, अभी टोटल आंसर नहीं दिया। नाम क्या है? मदन किला जबलपुर। अय वंदना राठी, वंदना राठी का आंसर है भाई साहब, राठी साहब का आंसर है। चलिए इसका जवाब दीजिए भाई साहब, इनमें से कौन सा गलत है? कौन सा गलत है आंसर दीजिए। औशान दिवस गुरु तेग बहादुर के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। ये सिखों के नौवे गुरु थे, बिल्कुल मनाया जाता है भाई साहब, कोई दो राय है ही नहीं। गुरु नानक देव के जन्म दिवस पर गुरु पर्व मनाया जाता है, कोई डाउट है ही नहीं। दिवाली के लगभग पंद्रह दिन के बाद मनाया जाता है, ये भी बात ठीक है, ये भी बात ठीक है। पच्चीस दिसंबर को ईसा मसीह के जन्म दिवस पर क्रिसमस डे मनाया जाता है, ठीक बात है, ठीक बात है। हजरत मोहम्मद के जन्म दिवस पर मुहर्रम त्योहार मनाया जाता है, गलत आंसर है, गलत आंसर है, ये बिल्कुल गलत आंसर है। आइए, अगर मैं बात करूंगा कभी भी गुरु पर्व की, तो याद रखना जो गुरु पर्व होता है वो हमेशा कार्तिक पूर्णिमा के दिन होता है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन। और याद रखना कार्तिक पूर्णिमा जो होता है दिवाली के पंद्रह दिन बाद आती है।
तो इसीलिए कहा जाता है इस साल दिवाली 24 अक्टूबर को है, तो लगभग लगभग ये 8-9 नवंबर तक पड़ेगा भाई साहब। ये होता है गुरु पर्व, गुरु नानक देव के याद में मनाया जाता है। और याद रखना 1 अप्रैल को जन्म दिवस मनाया जाता है गुरु तेग बहादुर का, तो गुरु तेग बहादुर के जन्म दिवस पर औशाख दिवस मनाया जाता है। बिल्कुल ठीक बात है, कोई डाउट है ही नहीं, कोई डाउट है ही नहीं। कहा जाता है 4 से 6 एडी के बीच बेथलेहम में, बेथलेहम फिलिस्तीन, बेथलेहम ईसा मसीह का जन्म हुआ था, मसीह का जन्म हुआ था। और इन्हीं के जन्म दिवस पर 25 दिसंबर को क्रिसमस डे मनाते हैं। और लगभग 30 से 33 एडी के बीच, एडी के बीच यरूशलेम, यरूशलेम, यरूशलेम इजराइल की कैपिटल है, इजराइल की कैपिटल है, और यहीं पर इनको सूली पर लटका दिया गया था। तो इनके जन्म दिवस पर क्रिसमस डे मनाया जाता है। बिल्कुल ठीक आंसर है। ये है जहां पर इनको सूली पर लटकाया गया था। ये है भाई साहब, ये है भाई साहब। अब आ जाओ, एक है मोहम्मद साहब, और मोहम्मद साहब का जो जन्म है वो 570 एडी के आसपास है, और इनका जन्म मक्का सऊदी अरबिया में हुआ था, सऊदी अरबिया में हुआ था भाई साहब इनका जन्म। और याद रखना मिलाद उल नबी, मिलाद उल नबी यह इनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है। और 632 में मदीना में इनकी मृत्यु हो गई थी, मदीना में मृत्यु हो गई थी। तो जितने मुस्लिम लोग हैं वो हज करने जाते हैं। ये वो जगह है मक्का का, मक्का का। लेकिन आज का देखोगे तो कुछ ऐसा होता है, मक्का ऐसा होता है, जन्मस्थली है। और ये इनकी मृत्यु स्थली है मदीना, मदीना मृत्यु स्थली है। अब याद करो मिलाद उल नबी इनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है। ये है करबला, करबला ये इराक में पड़ता है भाई साहब, इराक में। और मोहम्मद साहब के बेटे का बेटा था, बेटे का बेटा मतलब पोता, बेटे का बेटा था यानी पोता था, और उसका नाम था, याद रखना सबसे प्यारा क्वेश्चन आता है, ए, हुसैन, इसका नाम था हुसैन, बेटे का बेटा था। किसके? मोहम्मद साहब के बेटे का बेटा था हुसैन, इमाम हुसैन। और इमाम हुसैन चाहते थे कि मैं खलीफा बनूं, लेकिन खलीफा जो था वह सीरिया का एक व्यक्ति था जिसका नाम था यजीद। यजीद बन गया भाई साहब। और यजीद जैसे ही बना उसने नियम कानून खुद बनाए और खुद चलाया और फरमान जारी कर दिया हुसैन को कि या तो आप मेरी बात मान लो, आपको नहीं मिलेगी सत्ता। तो यह भाई साहब नाराज होकर बोले कि मैं एक बार सऊदी अरबिया जाऊंगा, वहां पर हज करूंगा और हज करके वहां से आऊंगा तो तुम हमसे बात करना। और ये हज करने चले गए और हज करके जब वापस आए तो यजीद बोला कि मेरी बात मान लो, आप मेरे साथ हो जाओ और मैं ही खलीफा रहूंगा। लेकिन हुसैन माना नहीं। इस कारण करबला का युद्ध हुआ और हुसैन मारा गया। तभी यूपी में ताजिया का त्योहार मनाते हैं, ताजिया, और ये शोक का त्योहार है भाई साहब, शोक का, ये शोक का त्योहार है। तो याद रखना, इनके जन्म दिवस पर मुहर्रम नहीं मनाया जाता, नहीं मनाया जाता। उल नबी, मिलाद उल नबी मनाया जाता है। मुहर्रम तो मनाया जाता है इनके पोते की मृत्यु के लिए। क्लियर? इनके पोते के मृत्यु के लिए। क्लियर? अरे क्लियर? हुसैन, हाँ गुलिस्ता जी, ये कहा जाता है वो पोता ही है, वो नाना के एंड से पोता ही माना जाता है। जैसे मैं अपने नाना के एंड से दौहित्र पोता ही माना जाऊंगा, लेकिन दौहित्र कहूंगा तो ज्यादा बेहतर है। क्लियर गुलिस्ता जी? दौहित्र जिसको बोलते हैं भांजा, भांजा के एंड का है। हाँ, बहुत बार भगदड़ मच जाती है, वो शैतान को पत्थर मारने के चक्कर में होता है, शैतान के पत्थर मारने के चक्कर में होता है। चलिए, बड़ी खुशी की बात है। तो आपको यह भी चीज समझ में आ गया कि मुहर्रम क्यों मनाया जाता है। यह बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भाई साहब, बहुत अच्छा क्वेश्चन। मताधिकार का क्या मतलब है? खुलेआम अस्त्र शस्त्र रखना ना, गरीबों के पक्ष में ना होना, ऐसा अधिकार जो विधवाओं से जुड़ा हुआ ना, वोट देने का अधिकार, इसे मताधिकार कहते हैं। ध्यान से सुनना, इकसठवां संविधान संशोधन हुआ।
61 अमेंडमेंट हुआ, अमेंडमेंट। और याद रखना ये अमेंडमेंट 1988 को हुआ और आर्टिकल 326 में थोड़ी बदलाव की गई और बदलाव जो किया गया वह 1989 से एक्टिव हुआ। जो बदलाव हुआ, बदलाव क्या हुआ भाई साहब? लागू एक्टिव हुआ 89 में, संशोधन हुआ 88 में, आर्टिकल था 326 और बदलाव क्या होता है कि 21 साल वोट देने का अधिकार था, 21 साल, इसको घटाकर 18 साल कर दिया गया। लेकिन ये तो सवाल है भाई साहब, सवाल ये पूछ देगा कि ऐसा करने वाला प्रधानमंत्री कौन? तो कह देना राजीव गांधी, ये हैं सोनिया गांधी, ये है प्रियंका वाड्रा, ये याद करो मेनका गांधी, ये संजय गांधी, ये इंदिरा गांधी, ये वरुण गांधी, ये बीजेपी में है मेनका गांधी। ये देखो राजीव गा-, राजीव गांधी उस टाइम पीएम थे जब ऐसा हुआ। और याद रखना मेरे लाल, आरवीएस पेरी शास्त्री उस टाइम चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त, और इन्होंने ही मुहर लगवाई, पीएम का मुहर लगा और इस पेरी शास्त्री का मुहर लगा, और 21 साल से घटाकर 18 साल कर दिया गया। भाई साहब उस टाइम चुनाव आयुक्त की भी तो जानकारी रखोगे, चुनाव आयोग की भी तो जानकारी रखोगे। भाई साहब वो जो भी है मैं कैसे कह सकता हूं, मेरे अंदर भी चोर है, मैं कैसे कह सकता हूं? नहीं कह सकता भाई साहब, ये शब्द बोलना गलत है। सब किसी में कोई ना कोई कमी है भाई साहब, मेरे अंदर भी कमी है, आपके अंदर भी कमी है। मेरे कुछ विचारों को आपको पसंद नहीं आएगा, कुछ लोगों को बहुत पसंद आएगा, जिन लोगों को नहीं आएगा वो लोग मा-, हमको गाली देगा, और जितने लोगों को आएगा उनके लिए अच्छा है। ठीक है, हम अब कैसे कह सकता है भाई, ये सब चलता रहता है, राजनीति हम करने नहीं आए हैं, पढ़ाना हमारा काम है। इस समय अगर चीफ इलेक्शन का बात करें तो सुशील चंद्रा हैं, ये हैं, हम लोग टीचर है भाई साहब। ठीक है, आपका आंसर हरिओम सेन जी, सब आंसर मिल जाएगा। चलिए, हाँ, गोदावरी नदी का उद्गम त्र्यंबकेश्वर नासिक से होता है। चलिए पहले 2 सेकंड का क्वेश्चन बताइए, तो 2 सेकंड का क्वेश्चन बताइए कि याद से सुनना, कौन से नंबर का अमेंडमेंट था कि चुनाव की उम्र 21 से 18 की गई? जल्दी बताइए कौन से नंबर का अमेंडमेंट था?
क्लियर? सब बता देंगे। हैप्पी सिंह क्यों परेशान हो रहा है? अय हाय हाय हाय, ये है किम, किम का आंसर आया, जतीन का भी आया, जतीन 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 का आया भाई साहब, जतीन भाई साहब का। चलिए, गोदावरी नदी का उद्गम त्र्यंबकेश्वर नासिक है। हाँ ठीक है, नासिक में महाकुंभ का आयोजन भी होता है। हाँ होता है। नासिक में ही त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग है। हाँ है। संपूर्ण भारत में महाकुंभ का आयोजन पांच जगहों पे, गलत, चार जगहों पे है। मध्य प्रदेश उज्जैन, उत्तराखंड हरिद्वार, यूपी प्रयागराज और महाराष्ट्र नासिक। यही तो है चार महाकुंभ। ज्योतिर्लिंग पूरे भारत में याद रखना बारह ज्योतिर्लिंग, और उस ज्योतिर्लिंग में यह भी है जिसमें याद रखना महाराष्ट्र में तीन है, याद रखना महाराष्ट्र में तीन है, गुजरात में दो ही है और एमपी में दो है। अदर जगह यूपी में एक है, उत्तराखंड में एक है, तमिलनाडु में एक है, झारखंड में एक है, आंध्र प्रदेश में एक है। टोटल क्या हो गया? बारह हो गया। नासिक में महाकुंभ का आयोजन होता है, होता है ना। गोदावरी त्र्यंबक, यही वो गोदावरी है जिसको वृद्ध गंगा कहते हैं, यही वो गोदावरी है जिसको दक्षिण का गंगा कहते हैं, दक्षिण का गंगा इसी को तो बोलते हैं। बैन गंगा, पेन गंगा, सब इसी की तो वो है ट्रिब्यूटरी। ये देखो, ये है नासिक, ये देखो कुंभ, ये हरिद्वार वाला है, ये देखो ये नासिक वाला है, ये देखो उज्जैन वाला है, सिप्रा नदी है ये, ये सिप्रा नदी है, सिप्रा। ये देखो ये गोदावरी है, नासिक वाला गोदावरी है। ये देखो हरिद्वार वाली गंगा है, गंगा है। और ये देखो यूपी वाला प्रयागराज, इलाहाबाद, और ये संगम है, संगम। हर एक बारह साल पर पहुंचता है एक जगह पर, हर एक बारह साल पर। ये देखो ये सारे ज्योतिर्लिंग हैं। ये देखो त्र्यंबकेश्वर मंदिर, बड़ी फेमस ज्योतिर्लिंग।
आज का ये लास्ट क्वेश्चन है शायद, आज का भाई साहब ये लास्ट क्वेश्चन है, हाँ लास्ट क्वेश्चन है बिल्कुल। चितवन राष्ट्रीय उद्यान नेपाल का राष्ट्रीय उद्यान है जिसका निर्माण 1973 में हुआ और ये नेपाल का पहला है। हाँ तो है, हमने कब मना किया है। जिम कार्बेट भारत के उत्तराखंड में है और ये भारत का पहला है। हाँ है, 1936 में बना था ये, 1936 में बना था। हैली नेशनल पार्क बोलते थे इसको, हैली। बाद में इसका नाम जिम कार्बेट हुआ। फिर अब नाम इसका रामगंगा है, रामगंगा नाम है इसका अब, क्योंकि रामगंगा नदी, रामगंगा नाम है इसका वर्तमान में, वर्तमान नाम रामगंगा। दुधवा राष्ट्रीय यूपी में है। गिर गुजरात में, गलत पूछा है, गिर गुजरात में है, जो प्रसिद्ध है एक सींग वाले गेंडे के लिए। ना भाई साहब ना, ये प्रसिद्ध है एशियाई शेर के लिए, एशियाई लॉयन के लिए। हाँ ये कह रहा है गेंडे के लिए, ना ना ना। ये देखो, ये देखो चितवन नेपाल, नेपाल। ये देखो जिम कार्बेट, ये देखो दुधवा, ये देखो गिर, ये एशियाई लॉयन गिर। और जहां एक सींग वाला गेंडा, ये है कजीरंगा, और कजीरंगा जो है वो असम में है। यह फेमस है इसके लिए, राइनोज के लिए। क्लियर? हाय हाय, नमस्कार, 10 बज गया है, फिर मिलते हैं। अरे वाह, पूजा बेनीवाल जी कह रहे हैं आपने पढ़ाया था, वाह भाई। हाँ प्रदीप सिंह जी, रेलवे में खूब इस तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, इसीलिए तो आशीष सर की एलपीएस की किताब अवेलेबल है, हर ब्रांच पर है, सेंटर पर भी है, आप वो भी लेके पढ़ो। और 15 से 1 महीने के बीच में मेरी एलपीएस की किताब आ जाएगी, उससे भी पढ़ना भाई साहब, क्या मजाल की कोई क्वेश्चन बच जाए। और लेवल की गारंटी लेना हो तो हमारे सारे ब्रांचेज पर सोमवार से लेकर शनिवार तक डेमो क्लास होती है, पहुंचकर एक बार डेमो तो लगाओ, भूल जाओगे दूसरे को, क्योंकि हम गारंटी लेते हैं अपनी, जो पढ़ाएंगे वो सबसे ऊपर पढ़ाएंगे, औरों की मैं गारंटी नहीं लेता। मैं अपनी गैलेक्सी के टीचर की, अपने की गारंटी लेता हूं कि हम लोग जो पढ़ाएंगे यूनिक रहेगा। और पढ़ाते होंगे वो भी गुरुजन है, बढ़िया पढ़ाते होंगे, मैं किसी की क्रिटिसाइज करता नहीं, लेकिन हम अपने कंटेंट के आगे किसी को जाने भी नहीं देते। 10 बातें भी जरूर मिलेगी जी।
क्लियर? नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद, अलविदा।